नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्लैस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत और इंगलेंड के बीच होने वाले दूसरे टी-20 मुकाबले के बारे में पहला मुकाबला भारतिया टीम पहले ही हार चुकी है और सीरीज में एक जीरो से बीचे है यह मैच दोनों ही टीमों के लिए बहुत ही जादा महतुपूर्ण साबित होने वाला है भारतिया टीम अगर इस मुकाबले को हारती है तो उसे बाकी के सभी तीनों मैं जीतने होंगे वहीं इंगलेंड को अगर कल जीत मिलती है तो सीरीज पर कब जा करने के लिए उन्हें महच एक मुकाबले और जीतने होंगे ऐसे में भारतिया टीम इस मुकाबले में एरी चोटी का जोड़ लगा देगी और इस मुकाबले को किसी भी तेरे से जीतने की पूरी कोशिस करेगी और भारतिया टीम अपने बेस्ट 11 के साथ दूसरे मुकाबले में उतरना चाहेगी हालांकि रोहित सर्मा को दूसरे मुकाबले में एक बात फिर से आराम दिया जाएगा कोहली ने इस बात को पहले हिसाफ कर दिया था और सुरे कुमार यादवी टीम का हिसा सायद नहीं ही होंगे ऐसे में भारतिया टीम कुछ इस प्रकार दिखेगी सिखर दवन, लोकेश राहुल, विराट कोहली, रिशाप पंत, स्रेय शायर, हर्दिक पांड्या, सारदुल ठाकुर, अक्षर पतेल, चहल, भुनेश्चर कुमार और टीनेट राजन तो बेहदी कमाल की टीम नजर आ रही है भारतिया टीम लेकिन जिस तरीके से इन तेनों ही बल्लेवाजों ने बल्लेवाजी करी, कहीं न कहीं, बहुत ही ज़्यादा हथ तक निरासा जनक बल्लेवाजी रही इन तीनों की, खास करके विराट कोली सिर्फ आये और चले गए, उन्होंने कोई भी रन नहीं बनाया, बिना खाता खोले ही विराट कोली आउट हो गए, और यह निसी तर पर हैरान करने वाला था, खास तर पर आपको बता दूँ कि पार पाना चाहेगी और दूसरे मुकाबले को किसी भी हाल में जीतने की पूरी कोशिस करेगी, दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना साथी क्रिकेट के लिटेस्ट कबरों के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राब कर लेना, मिलते हैं अगले से लिए लवग यू ओल